जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kanhaiya GS world में। दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी द्वारा एक और नई भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसका नाम है नक्शावनीस व मानचित्रक मुख्य परीक्षा। यानी कि जो मानचित्रकार वाली वैकेंसी आनी थी वह आ चुकी है। इसका आवेदन 18 दिसंबर से शुरू हो जाएगा और 8 तारीख जनवरी 2024 तक इसका ऑनलाइन होगा। इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन है, कौन-कौन से लोग फॉर्म भर सकते हैं, चलिए सब कुछ जानते हैं इस वीडियो में। दोस्त, सबसे पहले तो जान लीजिए टोटल पद की बात करें तो यहाँ पर टोटल पद अब की बार आए हैं यहाँ पर एक सौ बहत्तर प्लस अठहत्तर, एक सौ बहत्तर जो है सामान्य चयन से है और अठहत्तर पद विशेष चयन है। टोटल पद कुल दो सौ तिरासी हो रहे हैं। और यहाँ पर हाँ ठीक है, तो इसमें देखेंगे क्वालिफिकेशन क्या मांगी गई है। तो इसमें आप सबको पता है पेट आपका क्वालिफाई होना चाहिए, यानी कि पेट में यदि आपने आवेदन 2022 वाला दो हज़ार, दो हज़ार बाईस वाला पेट आपने दिया है तो इस फॉर्म को आप भर सकते हैं। बाकी इसमें क्या-क्या क्वालिफिकेशन मांगी गई है चलिए देखते हैं। देखिए यहाँ पर पेट 2022 आपका फॉर्म उसमें होना ज़रूरी है। बाकी यहाँ पर आपकी फ़ीस की बात करें तो सबसे यहाँ पर फ़ीस रखी जाती है पच्चीस रुपया। इसको आवेदन करने की चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो, सबके लिए यहाँ पर बीस रुपया रखी जाती है। यहाँ पढ़ेंगे तो मुख्य परीक्षा हेतु शुल्क का भुगतान केवल मुख्य परीक्षा हेतु शॉर्टलिस्ट किए गए अभ्यर्थियों द्वारा अलग से किया जाएगा, यानी पच्चीस रुपया सबको देना है। फिर इसके बाद आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा कि कौन-कौन से लोग मुख्य परीक्षा दे पाएंगे। जो लोग शॉर्टलिस्ट होंगे वह मुख्य परीक्षा के लिए अलग से एक सौ पचासी या दो सौ रुपये के करीब फीस लिया जाता है, उसे देंगे और उसके बाद ही अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर जब हम देखेंगे वैकेंसी तो वैकेंसी यहाँ पर आप कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। विभाग का नाम है सिंचाई एवं जल संसाधन विभाग उत्तर प्रदेश और पद का नाम है नक्शावनीस। इसमें you are category में छियासी पद हैं, अनुसूचित जाति में यहाँ पर देखेंगे तो तिरालीस पद हैं और अनुसूचित जनजाति एस टी में एक और ओबीसी में पच्चीस पद हैं, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस के सत्रह, इस प्रकार देखेंगे कुल एक सौ बहत्तर हो जाते हैं। और जो दूसरा कृषि विभाग में मानचित्रक का पद है, इसमें टोटल पदों की संख्या तैंतीस है, कैटेगरी वाइज आप मिला सकते हैं। बाकी तीसरे नंबर का नक्शावनीस जो है वह विशेष चयन हेतु टोटल अठहत्तर पद यहाँ पर रखे गए हैं। टोटल इस प्रकार से कुल देखेंगे तो दो सौ तिरासी हो जाता है, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर इसमें क्वालिफिकेशन और यहाँ पर जो पद हैं इसमें क्षैतिज आरक्षण वाइज यहाँ पर देख सकते हैं किसको कितना मिला है और दिव्यांग के लिए भी यहाँ पर आप देख सकते हैं।
इसमें देखिए योग्यता यानी कि अर्हता क्या होनी चाहिए, तो नंबर एक पर पद का नाम नक्शावनीस, यानी इसके लिए क्या रहना चाहिए, तो आपको उत्तर प्रदेश विभाग रेखांकन अधीनस्थ सेवा नियमावली उन्नीस सौ पचासी भाग चार के अनुसार नक्शावनीस के पद हेतु सीधी भर्ती के लिए अभ्यर्थियों को नंबर एक रुड़की विश्वविद्यालय से नक्शावनीस प्रमाण पत्र होना चाहिए। दूसरा है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय से नक्शा व नक्शानवीस का त्रिवर्षीय प्रमाण पत्र हो। यहाँ पर तीसरा है अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से यहाँ पर ढाई वर्ष का प्रमाण पत्र। चौथे नंबर पे राजकीय प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश से यहाँ पर प्रमाण पत्र, ठीक है। पाँचवें नंबर पे या आपके पास इनमें से कोई एक होना चाहिए, ठीक है। चौथे नंबर पे यदि आपका राजकीय विद्यालय द्वारा या राजकीय कला महाविद्यालय लखनऊ या फिर राजकीय प्राविधिक शिक्षा या है सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी अन्य अन्य संस्था प्रदत्त अभियांत्रिकी में त्रिवर्षीय डिप्लोमा है, यानी कि आपने सिविल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा किया है तीन वर्षीय, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आठवें नंबर का देखेंगे तो श्रम विभाग द्वारा इसमें यदि आपका है तब भी कर सकते हैं। अधिमानी अर्हता क्या है, यदि आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं, इससे कोई मतलब नहीं। यहाँ पर इनमें से इनमें से कोई एक अर्हता आपके पास होनी चाहिए। जो आठों दिया है, आठ में से यदि कोई एक आपके पास डिग्री है, डिप्लोमा है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। बाकी दूसरे नंबर का पद है कृषि विभाग। कृषि विभाग में मानचित्र के लिए पद है। इनमें से देखिए इन सभी पॉइंटों में से कोई भी एक हो, माध्यमिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश की हाई स्कूल परीक्षा या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त की हो। और यहाँ पर दूसरा जो ख नंबर का है, निम्नलिखित में से कोई एक अर्हता होनी चाहिए, यानी कि क सबके पास है और ख में से जो दिया है इनमें से कोई एक आपके पास होनी चाहिए। नंबर एक पे रुड़की विश्वविद्यालय के रुड़की विश्वविद्यालय द्वारा आपके पास प्रमाण पत्र हो या फिर राज्य तकनीकी या फिर बी एच यू, ठीक है। और यहाँ पर इनमें से देख सकते हैं कोई एक हो, बाकी यहाँ पर होना क वाला अनिवार्य है और ख में से कोई भी एक हो। आयु कब से लिया जाएगा, तो इसमें देख सकते हैं आयु तीस जून, ठीक है, तीस जून अवधि में विज्ञप्ति किए गए पहली जुलाई को यदि जुलाई इकतीस दिसंबर की अवधि तक विज्ञापित किए गए इक्कीस वर्ष, यानी इक्कीस से चालीस वर्ष आपका इसमें एज मांगा गया है। और कृषि विभाग वाली जो वैकेंसी है इसमें अट्ठारह से चालीस वर्ष एज आपका मांगा गया है। चयन प्रक्रिया का आधार क्या है आपको बता दिया गया है।
नेक्स्ट यहाँ पर देखेंगे कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ हो तो देख लेते हैं। बाकी यहाँ पर कुछ नहीं है। इसके लिए अब बहुत सारे लोग कटाफ पूछेंगे तो पहले यहाँ पर अप्लाई करिए, यहाँ पर कटाफ बहुत ज़्यादा नहीं जाएगी, इसके बारे में भी जानकारी दिया जाएगा, ठीक है। कटाफ इसकी क्या रहने वाली है, तो 45 गुना के करीब यहाँ पर अभ्यर्थी बुलाते हैं, बुलाया जाता है आयोग के द्वारा। 30 गुना बुलाया जाता था, लेकिन अभी हाल ही में कुछ वैकेंसियों में 45 गुना बुलाया गया है। तो यह डिपेंड करेगा कि कितने लोगों ने फॉर्म डाला है, उस हिसाब पर उस पर निर्भर करेगा। बाकी कुछ यदि पूछना हो तो नीचे कमेंट में आप ज़रूर पूछिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।